नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं Chand Kubba. दोस्तों आज हम एक ऐसी केस स्टडी को डिस्कस करेंगे, एक ऐसी सिचुएशन को देखेंगे जो कि हर Bureaucrat की लाइफ में एक ना एक बार तो ज़रूर आ ही जाती है। शायद ही कोई ऐसा Bureaucrat होगा जो ये कह सके कि मेरी लाइफ में कभी ऐसी सिचुएशन नहीं आई। आज हम ऐसी सिचुएशन की बात करेंगे जहां पर एक मिनिस्टर एक ऑफिसर को अप्रोच करता है गलत काम करने के लिए, इलीगल काम करने के लिए, एंड बदले में कुछ किकबैक्स ऑफर करता है। अब ऐसी सिचुएशन में एक ऑनेस्ट ऑफिसर को क्या करना चाहिए वो आज हम जानेंगे, कोशिश करेंगे उसे रिजॉल्व करने की। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन से। इस सेशन में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आप लोगों का धन्यवाद देना चाहूँगा, because आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे इन दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब किया। मुझे उम्मीद है कि डेली बेसिस पे यहाँ पे जो भी कंटेंट आपके लिए भेजा जाता है UPSC से जुड़ा हुआ, आप उसका लाभ उठा रहे होंगे। अब बात करते हैं कि जब भी किसी एथिक्स की केस स्टडी को हम आंसर करते हैं, खासकर के UPSC के एग्जामिनेशन में आंसर करते हैं, और कोई ऐसी केस स्टडी है जहां पर सिर्फ एक ही सवाल हमसे पूछ लिया, बड़ा जनरल सा सवाल हमसे पूछ लिया गया हो कि आप ऐसे में क्या करेंगे, तो वहां पर हमारा स्ट्रक्चर कैसा दिखना चाहिए। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आपसे डिस्कस किया था कि देखिए कोई भी ऐसी केस स्टडी आती है उसके स्ट्रक्चर में पांच चीजें आ जाती हैं। सबसे पहले तो हमें एक इंट्रोडक्शन देनी होती है जहां पर हम ब्रीफली कैप्चर करते हैं कि केस स्टडी का सब्जेक्ट मैटर क्या है। एग्जामिनर को बताना होता है कि हम किस अप्रोच से इस केस स्टडी को रिजॉल्व कर रहे हैं। दूसरा आता है कि उस केस स्टडी में स्टेक होल्डर्स यानी कि हितधारक कौन-कौन है वो हमें बताना होता है। तीसरा एथिकल डिलेमास क्या-क्या है हमारे सामने, वो हमें यहाँ पर एनलिस्ट करने होते हैं। चौथा आता है कि हमारे सामने क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो हम यहाँ पे बताते हैं, एंड हर एक ऑप्शन का फायदा क्या है, नुकसान क्या है, वो हम यहाँ पर एनलिस्ट करते हैं। एंड आखिरी में हम बताते हैं कि हम कौन सा ऑप्शन चूज कर रहे हैं और क्यों उस ऑप्शन को चूज कर रहे हैं, ये आखिरी में आ जाता है। तो ये सारी चीजें आज हमारे भी केस स्टडी में रहेंगी। देखिए अब केस स्टडी की तरफ बढ़ते हैं। छोटी सी केस स्टडी है और उसे फटाफट से पढ़ लेते हैं। सबसे पहले क्या कह रहा है जी, आपको recently secretary to the department of education appoint किया गया। सो अब as a secretary to the department of education ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आने वाली जो 10,000 रिक्रूटमेंट्स हैं टीचर्स की उन्हें आप ओवरसी करेंगे। सो स्टेट में 10,000 टीचर्स को भर्ती किया जाना है, वो आपकी निगरानी में भर्ती किया जाना है। ऐसे में कहता है जी कि ये जो पूरा एग्जामिनेशन होगा इसमें तीन स्टेजेस होंगी, prelims, mains and interview stage होंगी। एंड इन तीनों स्टेजेस में से ये जो दो स्टेजेस हैं, that is mains and interview stages, इन दोनों के कंबाइंड स्कोर के बेसिस पे जो टीचर्स हैं उनकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। कहते हैं जी despite, despite the process being design to be meritocratic, पूरी स्टेट में ये बात फैली हुई है, ये एक धारणा बनी हुई है कि ये जो पूरा का पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस है ये करप्ट है और यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट होती है ये करप्टन, करप्शन के बेसिस पे ही होती है। This is the belief, wide spread belief in the state.
ऐसे में आपके जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, अब आप सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी से ऊपर तो एजुकेशन मिनिस्टर ही हैं इस डिपार्टमेंट में, उन्होंने आपको एक लिस्ट प्रोवाइड की और इस लिस्ट में तीन हज़ार लोगों के नाम लिखे हुए हैं और आपसे ये कहा गया कि देखिए ये जो दस हज़ार टीचर्स की भर्ती कर रहे हैं, इन दस हज़ार में से इन तीन हज़ार लोगों को हमें मेरिट लिस्ट का हिस्सा बनाना है, फाइनल मेरिट लिस्ट में इन तीन हज़ार लोगों का नाम होना चाहिए। और साथ ही में उन्होंने आपको इसके बदले में क्या कहा, एक ऑफर दिया कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इसके बदले में काफ़ी सारा फायदा मिलेगा। आपकी वाइफ के नाम जो कैपिटल सिटी है हमारी स्टेट की, वहाँ पे एक फ्लैट हम रजिस्टर करवा देंगे। साथ ही में आपको और भी किकबैक्स इस केस में मिलेंगे। सिर्फ आपको ये करना है कि इन तीन हज़ार लोगों का नाम इंश्योर करना है कि फाइनल मेरिट लिस्ट में आ जाए। अब ये करने के लिए आपके जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो आपको कह रहे हैं, बदले में आपको उन्होंने फायदा भी दिखा दिया, but you are an honest officer, आपकी कॉन्शियंस ऐसा करने के लिए आपको अलाउ नहीं करती है। अब ऐसे में क्वेश्चन ये आता है कि what are the possible solutions available to you and which option will you choose and why. So ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बताइए भाई आप क्या क्या हमारे पास ऑप्शंस हैं, हम क्या ऑप्शन को चूज करेंगे। जो हिंदी में पढ़ना चाहें वीडियो को पॉज करके यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। चलिए सबसे पहले हमने क्या देखा था, हमारा जो ये जो सब्जेक्ट मैटर आता है उसमें हमने कहा था कि भाई briefly capture the subject matter of the case study. अब इस केस स्टडी का सब्जेक्ट मैटर क्या है, यानी कि मैं जब ये केस स्टडी को एज अ स्टूडेंट रिजॉल्व करूंगा, इस केस स्टडी का मेरा अप्रोच क्या रहने वाला है। डेफिनेट सी बात है that being an honest officer I have to ensure कि जो जो हमारा रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो स्मूथली हो जाए and on the basis of merit हो जाए। जो मिनिस्टर की तरफ से मुझे अप्रोच किया गया है to do the corruption task, वो मैं मिनिस्टर को कैसे रोक सकता हूं उस पर मुझे ध्यान देना है। So this should be my approach, right. यहां पर अप्रोच जैसे आप लिखते हैं वहीं से आपका जो मार्क्स मिलने का सिलसिला है वो शुरू हो जाता है, because वहीं से आपका माइंडसेट रिफ्लेक्ट हो जाता है, राइट। सो जब हम बात करते हैं कि भाई हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए, तो उसमें लिखा कि in the given situation either I can make a convenient choice of obeying the minister or I can make a hard choice of not letting the minister succeed in his corrupt motives and make the matter or make the recruitment process meritocratic. तो ये वाली चीज अगर आप लिखते हैं तो यहाँ पर सारी चीज क्लियर हो जाती है कि भाई आपके पास क्या ऑप्शन है, आप क्या अप्रोच लेकर चल सकते हैं। सो इसे जरूरी नहीं है कि मैंने जो लाइन लिख दी यही आपको लिखनी है, आप इसे और बेहतर तरीके से लिखिए। These are just for the reference reference purposes, right. So आप इसमें क्या लिखेंगे वो आपको लिखना चाहिए। पॉजिटिव से यहाँ पर लाइन कुछ लिखें जहां पर आपकी अप्रोच क्या रहेगी इस केस स्टडी को रिजॉल्व करने की, वो आप लिखेंगे। दूसरा क्या आता है जी, स्टेक होल्डर्स कौन कौन है। अब हमने क्या कहा कि भाई किन किन के हित इसमें इन्वॉल्व होंगे, इफेक्ट होंगे। सबसे पहले तो definitely deserving candidates stake holder हैं, नॉन डिजर्विंग candidates भी यहाँ पर स्टेक होल्डर हो गए, राइट। तीसरा क्या आ गया, मिनिस्टर्स हो गए, राइट। जो मिनिस्टर जो आपको करप्शन करने के लिए कह रहा है, आप खुद हो गए।
Government at I mean large हो गई एंड पब्लिक एट लार्ज हो गई। सो ये सारे के सारे स्टेक होल्डर्स हो गए जो कि इंपैक्ट होने वाले हैं। फिर आता है ethical dilemmas. Now you tell me in the comment section कि क्या क्या एथिकल डिलेमास यहाँ पर होंगे, यानी कि कौन सी कौन सी नैतिक दुविधाएँ आपके सामने हैं, क्या आपको करना है। अब देखिए एथिकल डिलेमा मैंने आपको पहले भी बताया था कि कब अराइज होता है, जब you have two values which are at conflict with each other, you have to choose one. Now that two values versus आ गया उसमें, उसे हम एथिकल डिलेमा कह देते हैं। So in the given case study क्या क्या एथिकल डिलेमा है, लीगल वर्सेस इलीगल, या तो मैं एक लीगल कदम उठाऊं जो, अ, मेरिटोक्रेटिक बेसिस पे रिक्रूटमेंट होनी है उसे करने दूं, या इलीगल कदम उठाऊं। सो मेरा यहाँ पे लीगल वर्सेस इलीगल हो गया। दूसरा हो गया ऑनेस्ट वर्सेस डिसऑनेस्ट। अब देखिए वैल्यूज तो सारी है ना, हमने अपनी वैल्यू वाली जो क्लास पढ़ाई थी उसमें भी हमने डिस्कस किया था कि values can be positive, values can be negative. तो अब ये नहीं कोई कह सकता ना कि भाई ये वाली तो वैल्यू है नहीं, ये भी तो वैल्यू है, राइट। तो ये हमें कंफ्लिक्ट दिखाना है कि भाई कौन सी दो वैल्यूज में कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है। अब ये पॉजिटिव में आ रहा है और नेगेटिव में आ रहा है, या पॉजिटिव पॉजिटिव में आ रहा है, नेगेटिव नेगेटिव में आ रहा है, डज not matter, conflict तो कंफ्लिक्ट आएगा ना, ठीक है। तो ये हो गया। फिर करेज वर्सेस कोवर्डिस, आप करेज, आप साहसी हैं या फिर आप डरपोक हैं, मिनिस्टर की बात मान जाते हैं। Dedication to service versus self interest, integrity versus dishonesty, objectivity versus subjectivity, kindness versus cunningness, impartiality versus partiality, fair versus unfair. So ये सारी की सारी जो आपकी वैल्यूज हैं ये यहाँ पर आ जाएँगी जो कि कंफ्लिक्ट कर रही हैं। So this is how we write ethical dilemmas, right. So ethical dilemma. अब आगे बढ़ते हैं कि हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप मुझे बताइए कि क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि भाई जब भी हम ऑप्शंस की बात करते हैं, अवेलेबल ऑप्शंस की बात करते हैं, तो हम सबसे पहले सभी एक्सट्रीम ऑप्शंस लिखते हैं। या तो मैं बिल्कुल बात नहीं मानूँगा, रिवोल्ट कर दूँगा, या बिल्कुल बात मान लूँगा चुप करके जो भी मिनिस्टर मुझे बेनिफिट दे रहा है मैं वो ले लूँगा, या फिर और जो एक्सट्रीम ऑप्शंस हैं वो। एंड एंड में जो है ना हम एक अच्छा सा ऑप्शन लिखते हैं जो कि एक बैलेंस्ड अप्रोच वाला ऑप्शन होता है, ठीक है। सो एक्सट्रीम ऑप्शंस थोड़े थोड़े देख लेते हैं क्या है। Quietly obey the minister and allow 3000 undeserving candidates to be part of the merit list. तो या तो ये हो सकता है कि मैं 3000 लोगों को मेरिट लिस्ट का हिस्सा बनने दूँ जो कि अनडिजर्विंग हो। एंड इसके फायदे क्या होंगे, नुकसान क्या होंगे। सबसे पहला तो ये कि भाई इजी चॉइस हो गई मेरे लिए शॉर्ट टर्म में, good relation with the minister हो गए, फाइनेंशियल गेन हो गया मेरे लिए, तो ये सारे मेरे फायदे हो गए। नुकसान ज्यादा है, ऐसे जो भी एक्सट्रीम ऑप्शंस होते हैं जो कि हम चूज नहीं करने वाले हैं डेफिनेटली, उनके फायदे कम नुकसान ज्यादा लिखने हैं। अगर आपको फायदे और भी समझ आ रहे हैं कि भाई मेरी तो पता नहीं कौन सी आने वाली जनरेशन से इससे तर जाएँगी या ऐसा कुछ नहीं, आपको ज्यादा फोकस क्या करना चाहिए यहाँ पे, नुकसान पे करना चाहिए जो नुकसान है इसके। सो ऑफकोर्स क्या क्या नुकसान है, डिसऑनेस्ट है मेरे पार्ट पे, कवर्ड है, अनफेयर है, बर्डन ऑन माई कॉन्शियंस है, may get myself into legal trouble and scandal अगर एक्सपोज हो जाता है, ठीक है जी, and against the large public interest, तो ये क्या हो गए, नुकसान हो गए। फिर आता है जी नेक्स्ट ऑप्शन क्या हो सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन जैसे मैंने आपको कहा ना, या तो बिल्कुल एक्सपोज ही कर दूँगा पहली बार में मिनिस्टर को, या फिर बिल्कुल उसकी बात ही मान लूँगा। तो नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, expose the minister in the media, write formal complaint to the chief minister and all. अब इसके फायदे क्या हैं, अब देखिए you will be an honest officer, आप यहाँ पर दिखा पाएँगे कि जी मैं तो, मेरे से तो बड़ा ऑनेस्ट है ही नहीं, मेरे को तो मिनिस्टर ने कह भी दिया तो भी मैंने उसकी कंप्लेन इतनी बड़ी कर दी, राइट, अपराइट एकदम, है ना। दूसरा क्या है, benefit to the deserving candidates, of course वो मिलेगा। तीसरा क्या है, might affect the career of the minister. एक करप्ट आदमी का करियर इंपैक्ट हो रहा है, पब्लिक सर्विस में वो रहने के लायक नहीं है, तो वो होगा ही होगा, ठीक है। अब इसके नुकसान क्या है, सबसे पहले तो ये क्या, it in all probability I will be replaced and sent to department where there is not much work to do. मेरे लिए क्या नुकसान होगा कि भाई देखिए, इन ऑल प्रोबेबिलिटी मोस्टली ऐसा देखने को मिलता है कि जो ऐसा Bureaucrat होता है जो कि डिसिप्लिन से बाहर जाकर काम कर रहा है, even for the right purpose, because right purpose को भी फुलफिल करने का देयर इज अ प्रोसीजर, आप out of the procedure, out of the way जाकर कोई भी ऐसा काम करते हैं तो वहाँ पर आपके खिलाफ भी एक्शन हो ही जाता है, डायरेक्टली ना हो इनडायरेक्टली हो जाता है कि आपको उठाकर ट्रांसफर कर देते हैं, तो ये चीज हो गया। दूसरा क्या है, रेकलेस है, ये वाला जो स्टेप है होगा ये रेकलेस होगा, बिकॉज सिचुएशन को आप फिर सीधा ब्लैक एंड व्हाइट के नजरिए से देख रहे हैं। There is a continuum approach जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। आपको बीच में सोचना होगा, बैलेंस्ड अप्रोच लेनी होगी कि सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे। तीसरा क्या है, might halt the complete recruitment process also. So अगर आप ऐसा कोई एलिगेशन लगा देते हैं एंड मिनिस्टर के ऊपर ही एलिगेशन लगा देते हैं, मैटर डेफिनेटली मीडिया में आएगा, उछलेगा, and it is very much possible कि पूरा का पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस रुक जाए, जिससे फायदा किसी का भी नहीं है, ठीक है। सो ये हो गया। ऑप्शन नंबर तीन क्या है, आप अप्लाई कर सकते हैं ट्रांसफर के लिए एंड अपने ट्रांसफर से, आई मीन डिपार्टमेंट से बाहर जाकर अपना ट्रांसफर ले सकते हैं, और जब तक ट्रांसफर नहीं मिलता तब तक आप छुट्टी पे चले जाओ, ये भी एक पॉसिबिलिटी है ना। इसका फायदा क्या होगा, अगेन वही कि मेरा जो रोल है वो इसमें नहीं आएगा, गलत काम में से मैं बच जाऊँगा, आई एम ऑनेस्ट ऑफिसर, ये हो जाएगा। बट देन इसके नुकसान भी हैं, right. So I am safe, no dishonesty, but then नुकसान क्या है, जो डिजर्विंग candidates हैं उनके साथ तो फिर भी ठीक नहीं हुआ ना, आप चले गए, आपकी जगह कोई और आ जाएगा, वो आकर यहाँ पे कुछ गड़बड़ करते हैं, तो डिजर्विंग candidates का कैसे फायदा हुआ, सिस्टम का कैसे फायदा हुआ, हुआ ही नहीं। फिर कहता है जी won't help my conscience also, मेरी कॉन्शियंस को तो कोई हेल्प नहीं मिलेगी ना, मतलब मेरे मन में तो वो हमेशा से ये रह जाएगा, ठीक है मैंने गलत काम नहीं किया बट मैंने सही काम भी नहीं किया, मैंने सही काम से मुँह चुराया, सो क्या होगा कि कॉन्शियंस पे तो बर्डन रह ही गया। फिर क्या है, एक डरपोक कार्य है, कोवर्ड एक्ट है, कहता जी if I were to remain silent I will be guilty of complicity, right. अब एल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी ये कहा था कि अगर आप चुप रहते हो, गलत काम के खिलाफ आवाज नहीं उठाते हो, चुप रहकर उसका सहयोग करते हो, मिली भगत करते हो तो भी आप मिली भगत के तो आई मीन चुप भी रहते हो तो भी आप मिली भगत के तो गुनहगार हो ही, राइट। सो ये चीज। अब हमें आखिरी में ऐसा ऑप्शन लिखना चाहिए जो कि हम एक्चुअल में लेने वाले हैं, एक बैलेंस्ड अप्रोच। देखिए जो भी इस तरह की सिचुएशंस आती हैं बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस होती हैं, एंड ये जो कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस होती हैं इसमें कोई सिंगल ऑप्शन नहीं होता है कि बस ये कर दिया या वो कर दिया। It has to be a multi pronged approach, यानी कि आप कई सारे कदम इकट्ठे होकर उठाते हो, इन सीक्वेंस उठाते हो या सब्सिक्वेंटली उठाते हो, एंड उसके बेसिस पे आप इसका रिजल्ट लेकर आते हो। ठीक है जी। सबसे पहले क्या है, try to persuade the minister. अब देखिए हमने परसुएशन क्या होता है वो तो पढ़ रखा है ना। अब मिनिस्टर को परसुएड करने की कोशिश करेंगे not to indulge in such practice. Minister को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली या परसुएड करने की कोशिश करें कि सर ये प्रैक्टिस सही नहीं है। आप उसको बता सकते हो, कुछ कुछ एग्जांपल्स देख सकते हो, जैसे हमने पंजाब के केस में देखा था, वेस्ट बंगाल के केस में भी देखा कि मिनिस्टर्स जो हैं जो कि इस तरह की करप्ट प्रैक्टिसेस में गए उनका करियर खराब हो जाता है। आपने हरियाणा के केस में देखा कि एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर को भी जेल में रहकर आना पड़ा, राइट। क्यों? Again for the same reason, वहां पे भी Teacher Recruitment Scam हुआ था, राइट। सो आप यहाँ पर उनको ये एग्जाम्पल्स के द्वारा दिखा सकते हो कि भाई देखो कितना यहाँ पे नुकसान हो सकता है, आपका करियर यहाँ पे खतरे में आ सकता है, right. At the same time आप यहाँ पर मीडिया, आई मीन उनको मीडिया का बता सकते हो कि भाई किस तरह से मीडिया आजकल बहुत ज्यादा एक्टिव है, किस तरह से मीडिया let's say और स्टेट्स में यहाँ पर जो है इस तरह के स्कैम पकड़ रहा है, गवर्नमेंट को किस तरह से खतरा हो सकता है। तो ये सारी चीजें आप उनको बताकर यहाँ पर परसुएड कर सकते हो। अगर ये परसुएशन काम नहीं करती है फॉर सम रीजन और the other, minister बिल्कुल आई मीन अड़ियल हो ही गए हैं, then you may take help of your colleagues. आप वहां पे अपने कलीग्स की हेल्प ले सकते हो, यानी कि let's say आप, आप एजुकेशन डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी हो, आप चीफ सेक्रेटरी की हेल्प ले सकते हो, उनको थोड़ा सा इशारा दे सकते हो कि भाई इस तरह की लिस्ट आ रही है, क्या करना चाहिए, उनकी आप यहाँ पे मदद ले सकते हैं। अगर वहां पर भी नहीं आपकी बात बनती दिख रही, फिर आप यहाँ पर जो है चीफ मिनिस्टर का रास्ता अपना सकते हैं। आप फिर थोड़ा थोड़ा देखिए, सबसे पहले बिल्कुल ही ऐसा स्टेप ले रहे हैं जहां पर कोई सांप भी मर जाए लाठी भी नहीं टूटे, लेकिन अगर वो स्टेप से बात नहीं बन रही फिर धीरे धीरे आप एक्सट्रीम की तरफ जा रहे हैं। तो अब आप यहां पर क्या कहते हैं जी, चीफ मिनिस्टर से बात कर सकते हैं एंड चीफ मिनिस्टर को आप सेम चीजों के लिए कन्विंस कर सकते हैं कि सर गड़बड़ हो जाएगी, राइट, इसको रोकिए। अगर फिर भी नहीं बात बनती then you can go for the extreme step. But again I, I know some of the bureaucrats जो कि I mean I have, uh, you know personal talk with them, वो तो कहते हैं जी इस केस में फिर एक्सट्रीम स्टेप आपको नहीं लेना चाहिए, आप सिर्फ मिनिस्टर को कहो जी जो भी कहना है वो रिटर्न में दे दो, राइट। बट then वो एक पर्सनल चॉइस आ जाती है कि भाई आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि भाई अगर मिनिस्टर ने, आप मिनिस्टर से रिटर्न में मांग लो कि भाई जो भी कहना है मिनिस्टर को, को कि रिटर्न में दे दे, वो नहीं देगा रिटर्न में तो आपको हो सकता है ट्रांसफर कर दे, आप ट्रांसफर हो जाओगे, चलो आपकी जान छूट जाएगी। या फिर आप let's say आप ये कर सकते हैं कि भाई वहाँ पर आप मीडिया के सामने कुछ लीक कर सकते हैं, डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली लीक कर सकते हैं कि भाई इस तरह की यहाँ पर, अ, let's say list बनाई जा रही है। सो ये, ये स्टेप एक्सट्रीम है, right, but then you have to show the examiner कि भाई सबसे पहले मैं उसे इजीली रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा, इस तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा कि सारी चीजें प्रेम प्यार से निपट जाएँ। ठीक है जी। सो ये हो गया हमारा आज का ये केस स्टडी। अब इसके फायदे क्या हैं और नुकसान क्या है? फायदा ये होगा कि भाई देखिए मेरी ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी बची रह जाएगी, डिजर्विंग candidates, अगर मिनिस्टर मान गया तो डिजर्विंग candidates को जॉब मिल जाएगा, सोसाइटी के लिए अच्छा है, करेज होगा on my part to do the same thing, good governance हो जाएगी, recruitment process is not affected. नुकसान क्या है? I might be transferred if this does not work out, right. So अगर मिनिस्टर को ये सारी चीजें नहीं पसंद आ रही, मुझे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। बट then यहाँ पर मैंने एक पॉजिटिव एफर्ट तो किया, कुछ उसे रोकने की कोशिश तो की। अगर उसके बाद ट्रांसफर होता है तो ठीक है, उसका तो कुछ किया नहीं जा सकता, राइट। सो ये सारी चीजें यहाँ पर हैं, ठीक है जी। सो ये थी हमारी आज की केस स्टडी। आप अगर मुझे केस स्टडी सजेस्ट करना चाहें, आप भी मुझे सजेस्ट कीजिएगा। मेरा जो let's say आप मुझे यहाँ पर भेज सकते हैं, राइट, जो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है आप मुझे उस पर मैसेज कर सकते हैं, जो भी केस स्टडी आप मुझे भेजना चाहें तो उसके ऊपर हम डिस्कशन कर लेंगे, नहीं तो मैं और केस स्टडीज आने वाले सेशंस में लेकर आऊँगा। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सेशन में फिर मिलेंगे। Till then thank you, have a great day ahead.